दोस्तों अकसर आपने सुना होगा कि चिया सीड्स एक ऐसा सूपर फूड है जो आपको वेट लॉस में बहुत हल्प कर सकता है Well, it is true. क्योंकि चिया सीड्स एक सूपर फूड भी है और इसके वेट लॉस बेनेफिट्स भी बहुत होते हैं लेकिन अकसर लोगों को इसका सही खाने का तरीका नहीं पता और समय नहीं पता और तो और खरीद तो लेते हैं जोश में आके कि इसको खा के अब हम पतले हो जाएंगे लेकिन वहीं कवहीं पैकेट में सजा रह जाता है इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको chia seeds से जुड़ी सारी जानकारी दूँगी जिससे आपका weight loss भी होगा और health भी better होगी दोस्तो chia seeds एक special category के plant के beach होते हैं जो की mint family को belong करता है और इसका origin है Mexican यह black और gray color की seeds होती हैं जिनके अंदर छोटे-छोटे white और black spots पाई जाते हैं और इसके फाइदे इतने हैं कि आप उंगलियों पे गिंते-गिंते ठक जाएंगे उंगलिया खतम हो जाएंगी लेकिन फाइदे नहीं इन शोट छोटा packet बड़ा फाइदा तो अब मैं आपको जल्दी से इसके benefits बता देती हूँ उसके बाद मैं आपको बताऊंगे कि कब कैसे और कितनी quantity में इसको रोज consume करना चाहिए maximum health benefits के लिए दोस्तों chia seeds का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि एक nutrient dense food है इसलिए इसको एक super food का दरजा दिया गया है ये essential nutrients से loaded है जैसे कि magnesium, phosphorus, calcium calcium आप लोगों की bone health के लिए बहुत अच्छा है दूसरा benefit chia seeds का है कि एक quercetin से loaded है जो कि एक antioxidant है ये आपकी body में oxidative stress को कम करता है और degeneration होने से रोकता है और नई cells को बनने में बहुत मदद करता है इसका मतलब ये इसी लिए super food कहा जाता है तीसरा benefit chia seeds का सबसे महत्वपून ये है कि इसके अंदर omega 3 and 6 fatty acids पाई जाते है जो हमारी skin health के लिए बहुत जादा अच्छे माने जाते है और ये जो omega 3 and 6 fatty acids है खास करके vegetarians को इसकी अच्छी sources नहीं मिल पाती तो अगर आप vegetarian हैं तो ज़रूर chia seeds को अपनी daily diet में include करिएगा चौथा और सबसे बड़ा फाइदा chia seeds का ये है कि ये fiber की मात्रा से भरपूर होता है जिसकी वज़े से लंबे समय तक भूप नहीं लगती एक appetite suppression की तरह भी काम करता है और तो और एक steady flow of energy रखता है आपके शरीर में जिसकी वज़े से आपका जो digestion है वो boost हो जाता है कि इसके अंदर protein की भी अच्छी मात्रा पाई जाती है vegetarian के लिए खास करके protein की अपनी जो source है पूरे करने में बहुत दिक्कत होती है तो chia seeds एक बड़ा ही अच्छा, एक safe भी है अपनी digestion को भी strong करने का, लंबे समय तक भूप भी ना लगे और जिन लोगों को PCOS, thyroid, diabetes, BP, cholesterol या फिर कोई skin allergy ऐसी कोई भी problem है वो भी chia seeds को अपनी daily diet में ज़रूर include करें क्योंकि chia seeds बहुत beneficial है, specially metabolic syndrome वाले लोगों के लिए जिनका digestion एकदम slow and sluggish हो गया है जिसकी वज़े से उनका खाना नहीं digest होता body में खुब सारे toxins build up हो चुके हैं, उनको constipation है तो ये regular bowel movement में भी help करेगा और उसी से आपका weight loss भी होगा, तो ये super food definitely है right choice तो ये तो होगी benefits की बात, अब जल्दी से जान लीजिए कि इसको आपने खाना कैसे है chia seeds को खाने के दो तरीके हैं, या तो आप raw ले लीजिए या फिर इसको soak करके अगर आप इसको soak करके लेते हैं, तो ये कम से कम 2 या 3 घंटे तक अगर आप भीगो के लेंगे तो अपना 10 गुना ये फूल जाता है, जिस पानी में आप इसको बेगोएंगे, ये उसको सारा का सारा soak के एक gel-like structure बना लेता है जो आपके लिए बहुत जादा beneficial है, क्योंकि ये आपके शरीर को dehydration से बचाता है अब मान के देखिए, अगर आप उसको soak नहीं, raw version में खा रहे हैं तो आपके शरीर के अंदर जाके, जितना आपके शरीर के अंदर पानी है, उसको यूज करके ये फूल जाएगा और आपको तो पता ही है, कि हमारे शरीर को पानी की कित्ती जुरूरत है और hydration is the key to weight loss इसलिए अगर आप weight loss के लिए chia seeds लेना चाहते हैं तो definitely आपको soaked ही खानी चाहिए, raw form में नहीं chia seeds को खाने के और बनाने के बहुत सारे तरीके हैं मेरे ही instagram page पे आपको धेर सारी recipes मिल जाएगी जैसे कि smoothies हैं, juices हैं या फिर उसको yogurt के अंदर डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो उसका oatmeal एक porridge बना के उपर से डाल सकते हैं मैं तो इसको अपने देसी तड़के की तरह इस्तिमाल करती हूं बिना किसी तेल के जो भी खा रही हूं उसके उपर soaked chia seeds डाल के जरूर खाती हूं बहुत अच्छा टेस्ट आता है और अगर कुछ नया तरीका ट्राइ करना है तो लसी, छाच, निम्बू पानी किसी में भी डाल के इसको ले सकते हैं अब आपने डेर सारे तरीके तो जान लिए इसको लेने के लेकिन लेना कब है? आईए मैं बताती हूं जब आपका सिस्टम एकदम फ्रेश हो, एकदम एम्टी हो इसको रात बर आप भिगो के रख सते हैं मैं तो नॉमली अपने बेट साइट टेबल पे एक ग्लास के अंदर रात को चिया सीट भिगो के रख देती हूं रूम टेंपरिचर पानी में और उसके अंदर दो निम्बू के स्लाइस भी डाल देती हूं सुबह उठते ही बिना ब्रश करें मैं इसको पीती हूं इसके सबसे बड़ा फाइदा होता है कि आपकी मेटबॉलिजम को बड़ा ही फास्ट कर देता है और आपकी digestion को भी strong उससे आपकी body को एकदम strength सी महसूस भी होगी पूरा दिन भरा भरा भी महसूस होगा और तो और जितना भी आप healthy खाना खा रहे हैं पूरे दिन में उसमें आपको nutrient absorption में बहुत मदद मिलती है इस time पर chia seeds जैसे super food का सहारा लेके आप अपना nutrient absorption भी बड़ा सकते हैं अब बाकी सारी information तो आपने ले ली लेकिन कितनी quantity में chia seeds खानी है ये तो आपने समझा ही नहीं आईए मैं बताती हूँ पूरे दिन में आपने अगर chia seeds लेनी है तो आप तकरीबन 2 टेबल स्पून ले सकते हैं लेकिन यहाँ पे 2 टेबल स्पून रो नहीं सोक्ट की बात हो रही है जिसके अंदर होती है total 16 calories और उन 16 calories में से उसमें carbohydrates की मात्रा होती है 1.4 grams और उस carbohydrates में से 1.1 grams तो fiber ही है इसमें protein है 0.5 grams और fat की मात्रा है 1 grams जो बिलकुल भी कुछ नहीं है क्योंकि यह जो fat है यह है healthy fat जिसके आपके शेरीर को बहुत ज़ादा जरूरत है क्योंकि fat soluble जितनी भी vitamins है vitamin A, D, E, N, K उनको आपकी body में absorb होने के लिए in healthy fats का सहारा लेना पड़ता है तो यह healthy fats तो बहुत अच्छे हैं बाकी के जो आप trans fat या फिर saturated fat से भरा हुआ खाना खाते हैं शुगर खाते हैं या कोई भी और उस fat से यह वाला fat बहुत अलग है तो बस आप तो chia seeds से related सारी जानकारी दे दी है मैंने आपको तो कल से packet खोलिए, खाईए और जल्दी से पतले हो जाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है chia seeds आपको weight loss में help तो कर सकता है लेकिन अपने आप आपका fat नहीं burn कर सकता अगर आप इसको healthy meals के साथ नहीं खाएंगे तो यह आपका weight loss process और भी जादा slow कर देगा क्योंकि इसकी क्षमता healthy dietary addition के तोर पर ही की जा सकती है अगर आप सोचे कि यह रातो रात fat burn कर देगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है लेकिन हाँ, अगर आप healthy खाना खाएंगे, थोड़ा अपना fat का intake कम करेंगे और उसके साथ में chia seeds को खाएंगे, तो बहुत जल्दी results मिलेंगे ऐसे और informative videos देखने के लिए जल्दी से मुझे comment करके बताईए कि अगले कौन से topic पर आप पूरी की पूरी information चाहते हैं और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से इस वीडियो को कर दीजे like, मेरे चानल को subscribe और हाँ, notification bell दबाना ना भूले I will see you soon with many many more exciting videos, until then take care